राधे राधे, हरे कृष्णा। कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी परम मंगल में होगे, स्वस्थ होगे, अच्छे होगे। सबसे पहले आप सभी को दीपावली की अनंत और अनंत शुभकामनाएँ। आपके यहाँ पे दिवाली इकतीस को मनाई जा रही है या तीस को मनाई जा रही है, मुझे कमेंट्स करके ज़रूर और ज़रूर बनाएँ। आज की वीडियो बहुत अच्छी है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ कि अगर आप लोग दीपावली की पूजा अर्चना वंदना कर रहे हैं तो एक बात मेरी ध्यान से सुनिए, बिना पितरों के आशीर्वाद के दिवाली की पूजा अर्चना और अमावस्या पूरी तरीके से डेडिकेट होती है पितरों को। केवल एक ही कार्तिक के महीने की जो अमावस्या होती है ना, इसमें हम लोग दिवाली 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 करते हैं, लेकिन पितरों को भूल जाते हैं। बेसिकली अमावस्या डेडिकेट पितरों को होती है, इसलिए बिना पितरों के आशीर्वाद के दिवाली की पूजा अर्चना वंदना अधूरी है। इसलिए सबसे पहले आपको पितरों की पूजा करनी है, उसके बाद ही आपको माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना वंदना करनी है। और वैसे भी जब तक व्यक्ति अपने पितरों को प्रसन्न नहीं करता, शास्त्रों में ऐसा वर्णन आया है, तब तक शास्त्र भी प्रसन्न नहीं होते हैं। करना है क्या है आपको, चलो मैं आपको इजीली बता देती हूँ। सबसे पहले आपको करना क्या है, सुबह सुबह दिवाली वाले दिन उठना है। अगर आप इकतीस तारीख को दिवाली बना रहे हो तो पितरों की पूजा अर्चना वंदना आपको चार से पाँच बजे के आसपास करनी है। वैसे ये पितरों की पूजा अर्चना वंदना करने का समय नहीं है। पितरों की पूजा अर्चना वंदना करने का पर्टिकुलर एक समय होता है जो ग्यारह बजे से लेकर ये दो बजे तक के टाइम का समय होता है। लेकिन अगर आप लोग इकतीस को बना रहे हो, क्योंकि अगर आप लोगों के एरिया में इकतीस को दिवाली बनाई जा रही है, इकतीस को बना रहे हो, तब आपको पहले पितरों की पूजा करनी पड़ेगी। लेकिन पितरों की पूजा के लिए पर्टिकुलर एक तिथि होती है, एक वो अमावस्या ही है। कहते हैं जैसे पितृलोक पे जैसे पितृपक्ष आता है उसमें पितृलोक खुलता है, पितृ धरती लोक पे आते हैं, ठीक उसी प्रकार से अमावस्या पर पितृलोक खुलता है और हमारे पितृ धरती लोक पर हमारे अपनों से मिलने के लिए आते हैं। अमावस्या पर ही पितृलोक खुलता है। अब आप उससे पहले भी पितरों की पूजा पर वंदन नहीं कर सकते, तो अमावस्या तिथि इकतीस तारीख को तीन बज के बावन मिनट पर प्रारंभ हो रही है, तो आपको तीन बज के बावन मिनट से लेकर साढ़े तीन बजे तक अपने पितरों के निमित्त यह वाला कार्य जो मैं बताने जा रही हूँ, ये प्लीज़ अवश्य और अवश्य कर दीजिएगा। अगर आप इकतीस को दिवाली बना रहे हो और अगर आप एक को दिवाली बना रहे हो, फिर तो आप ये ग्यारह बजे एक तारीख को ग्यारह से दो बजे के बीच में अवश्य और अवश्य कीजिएगा। पहले पितरों का आशीर्वाद लो, उसके बाद भगवान का आशीर्वाद स्वतः ही मिल जाएगा, क्योंकि जब तक पितरों का आशीर्वाद नहीं मिलेगा तब तक भगवान का आशीर्वाद संभव ही। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ आपको पितरों की पूजा अर्चना वंदना कैसे करनी है। देखो इकतीस तारीख को ठीक शाम के चार से पाँच बजे के बीच गाय को गुड़ रोटी अवश्य खिलाए, ठीक है ना। और एक को मना रहे हो तो ग्यारह बारह बजे के बीच गाय को गुड़ और रोटी अवश्य और अवश्य। प्राचीन नियम है कि दिवाली पर पूर्वजों की पूजा करनी चाहिए। एक स्टील का लोटा लेना है, उस लोटे में जल लेना है, जल के साथ आपको जौ लेनी है, तिल लेना है, तिल हमेशा काले वाले लेने हैं, गुड़ लेना है, उसमें दूध डालना है, कुशा घास डालनी है, इसको मिलाकर पीपल के जड़ में आपको डाल के आना है। याद रखिए, दोबारा से रिपीट कर देती हूँ, एक लोटा लेना है स्टील का, उस लोटे में आपको जल डालना है, उसमें जौ डालनी है, उसमें तिल डालने हैं, गुड़ डालना है, दूध डालनी है और खुश कुशा डालनी है और उसको मिलाकर आपको पीपल के पेड़ पे चढ़ा के आ जाना है। इस बात का आपको बिल्कुल और बिल्कुल ध्यान देना है कि पितरों का निवास पीपल के पेड़ पे होता है और आपको एक जिसे कहते हैं ना, एक दिया पितरों के नाम का अवश्य और अवश्य चढ़ा के आना है। साथ ही के साथ आपको कुछ नियम और फॉलो करने, जैसे कि अमावस्या पर खीर अवश्य बनाएं और पितरों को खीर अवश्य बनाएं और पितरों को खीर अवश्य दें। पितरों को तर्पण अवश्य करें। तर्पण की विधि तो आपको पता ही होगी, एक लोटा लेना, उसमें काले तिल डालने हैं, जौ डालने हैं और उसको दक्षिण दिशा में पितरों का तर्पण अवश्य करना है। खीर आप गाय को अवश्य खिला के आ सकते हैं, कुत्ते को खिला के आ सकते हैं और पितरों के नाम की सफ़ेद रंग की चीज़ों का दान अवश्य करें। अब आपकी ये पितरों की एकदम से तैयार हो गई है पूजा अर्चना वंदना। अब आप एकदम से रेडी हो लक्ष्मी माता की पूजा अर्चना वंदना के लिए, क्योंकि जब तक हमेशा अमावस्या तिथि पितरों को डेडिकेट होती है, जब तक हम अमावस्या पर पितरों को याद ना कर लें तब तक हमारी पूजा अर्चना वंदना आदि अधूरी मानी जाती है। तो पितरों को इस प्रकार से याद किया जाता है और आशा करती हूँ कि आपको संपूर्ण जानकारी समझ में आ गई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें और कुंडली दिखाने के लिए आप मेरे से इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। राधे राधे, हरे राधे, हरे कृष्णा, Hari Bol. आप सभी को दीपावली की अनंत और अनंत शुभकामनाएं। राधे राधे।